आज हम करेंगे alkyne, ठीक है ना। आज का हमारा टॉपिक रहेगा alkyne, alkyne पे करेंगे। तो alkyne के लिए आपको पहले क्या ध्यान रखना है, इसका जनरल फार्मूला क्या है हमारा, C N H two N minus two, ये है ना हमारा alkyne, ठीक है। और सबसे छोटा alkyne कौन सा है, स्मॉलेस्ट alkyne is ethyne, है ना, द लोवेस्ट मॉलिक्यूलर मास। इसका आईयूपीएसी नेम क्या है, इथाइन, ये है ना। इसको अपन बोलेंगे लोवेस्ट मॉलिक्यूलर मास alkyne, यानी सबसे छोटा alkyne, है ना। अच्छा, और इसकी बॉन्ड एनर्जी वगैरह 195 किलो कैलोरी पर मोल। आपको याद होगा एल्केन की कितनी थी, 80 टू 85, यानी रफली 100, और डबल बॉन्ड की कितनी थी 150 करीब, और ट्रिपल बॉन्ड की 200। तो हम ऐसे याद कर सकते हैं, एल्केन 100, एल्कीन 150 और alkyne हमारी 200 अप्रोक्सीमेटली, है ना, राउंड ऑफ करके। चलो, तो ये हो गया हमारा alkyne. इसकी हाइब्रिडाइजेशन वगैरह क्या है, ट्रिपल बॉन्ड की इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एसपी। और ज्योमेट्री कैसा है, linear, linear geometry. SP hybridise की हमारी लीनियर ज्योमेट्री होती है। अच्छा, ये भी लिखा है the first member of alkyne कौन है हमारा, acetylene. Acetylene is a common name, इसका आईयूपीएसी नेम क्या है हमारा, इथाइन। चलो, how to prepare, method preparation. मैं आपको एक सिंपल मेथड बता देता हूं। जैसे एक हम बनाते हैं जैम डाइहेलाइड से। जैम से कैसे बनाएंगे, इसमें आप अल्कोहलिक KOH डालो। अल्कोहलिक KOH मतलब E2, E2 मतलब OH माइनस क्या करेगा, बीटा से लेगा H और ये पाई बॉन्ड बन के Br निकल जाएगा, डीहाइड्रोहेलोजिनेशन। इससे क्या बना हमारे पास, बना विनाइल ब्रोमाइड। और ये जो विनाइल ब्रोमाइड बना है ना, vinylic bromide, bromine is in resonance with pi bond, इसका रेजोनेंस हो रहा है ना, तो मतलब ये हैलाइड स्टेबल है। तो अगर आपको फिर से E2 करना है, फिर से HBr निकालना है, तो पहले से स्ट्रॉन्ग बेस यूज करना पड़ेगा। तो पहले से स्ट्रॉन्गर बेस कौन है, सोडा एमाइड, NaNH2। तो आपको जब भी दो बार E2 करना है ना, पहले alcoholic KOH followed by NaNH2, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना। तो बेस लेगा H plus, यहां बनेगा पाई बॉन्ड और Br निकल जाएगा। इससे क्या बना हमारे पास, ये बना 2 ब्यूटाइन, यानी ये बन गया alkyne. ये बात समझ में आई आपको? या तो आप दो बार NaNH2 use कर लो, या फिर आप अल्कोहलिक KOH NaNH2 use कर लो। तो ये alkyne बनाने का बहुत अच्छा तरीका है। अब आपको इस एग्जाम्पल में समझ में आया कि पहले से विनाइल ब्रोमाइड है, तो आपको फिर से E2 करना है तो NaNH2 use करना चाहिए। ये ट्रिपल बॉन्ड बनेगा, Cl निकल जाएगा यहाँ से, यानी नेट हमने इसका HCl निकाल दिया यहाँ से, ठीक है।
आगे बढ़े तो ये इंपॉर्टेंट मेथड है प्रिपरेशन का। अब ये सेम चीज यहाँ हो रही है, अगर विसिनल डाई हेलाइड यूज करोगे तो पहले अल्कोहलिक केओएच से आप H ले लो, पाई बॉन्ड बना लो, X निकाल लो, माइनस एच एक्स, फिर अगेन ई टू करो, ये H ले लो, ट्रिपल बॉन्ड बना लो, X निकाल लो, अगेन एच एक्स, दो बार ई टू हो गया, ठीक है। तो आप विसिनल से भी बना सकते हो, और अगर जेम हो तो जेम, अभी मैंने आपको जेम में बताया था कि base abstract H, anti elimination हो गया, एच सी एल निकल गया, फिर अगेन ये एच सी एल निकल गया, दो बार ई टू हो गया। तो ये alkyne का फेमस मेथड है फ्रॉम हेलाइड, दो बार ई टू। और क्या यूज करना है, alcoholic KOH followed by N N S two, sodamide. Zinc, zinc क्या करता है, हम टेट्रा हेलो एल्केन से भी बना सकते हैं। जिंक कैसे बनाता है, जेड एन एक्स टू बनाएगा ना जिंक, तो Z N X two, Z N X two, तो minus twice of Z N X two, तो इससे क्या बन जाएगा हमारा alkyne. समझ गए आप, ठीक है। सिंथेसिस ऑफ हायर alkyne, ये भी इंपॉर्टेंट है। हायर alkyne बोलो या इसको कई बार बोलते हैं step up of alkyne, step up of alkyne. ये जो इतना सारा लिखा है ना, इसको थोड़ा शॉर्ट में लिख लेते हैं कि सपोज करो ये alkyne है हमारे पास, इसमें आप क्या करो, स्ट्रांग बेस डाल दो, सोडा एमाइड डाल दो, स्ट्रांग बेस डाल दो, रिग्नार्ड डाल दो, तो ये क्या करेगा, इसके साथ एसिड बेस, तो पहले एसिड बेस हुआ, कार्बन पे आ गया नेगेटिव चार्ज, फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, आप आर बी आर वगैरह डाल दो, ये एस एन टू कर दो, फॉलोड बाय एस एन टू, तो ये बन गया हमारा alkyne, है ना। तो जब भी आपको alkyne में कार्बन बढ़ाने हो ना, acid base followed by S N two, ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब यहां आ जाओ, जैसे हमारे पास सोडियम मेटल डाल दिया तो ये H two gas, H two gas evolve हुआ, या एक बार सोडियम डाला तो ये माइनस बना, फिर आर पे अटैक हुआ यानी एस एन टू हुआ, स्टेप अप ऑफ alkyne, ठीक है। या फिर जैसे ये प्रोपाइन टाइप है, सोडियम मेटल डाल दिया, ये एसिड बेस सॉल्ट बना, फिर क्या हुआ हमारा एस एन टू। ऐसे ये देखो रिग्नार्ड है, रिग्नार्ड के साथ क्या हुआ एसिड बेस, और फिर ये कौन सा मैकेनिज्म हुआ एस एन टू। ये सब एक ही चीजें हैं, रिग्नार्ड के साथ एसिड बेस और एसिड बेस के बाद ये हुआ एस एन टू। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे काफी एग्जाम्पल है ना। मतलब इन शॉर्ट आप ये पॉइंट याद रखो, bullet point, points to remember. पहले acid base followed by S N two, ये बन गया हमारा alkyne. समझ गए आप, ठीक है। चलो Next intramolecular Kolbe. Kolbe भी हमने पहले एल्केन भी बनाया था, एल्किन भी बनाया था। कॉल्बे में क्या करते हैं इंट्रामोलिकुलर कॉल्बे में, पहले ये CO2 minus का ऑक्सीडेशन, यानी यहाँ इलेक्ट्रॉन रिलीज करके डॉट डॉट बनाओ, फिर यहां से CO2 निकाल दो, तो CO2 निकालोगे तो ये डॉट डॉट बन जाएंगे, फिर ये पाई बॉन्ड बन के alkyne बन जाएगा। थोड़ी ज्योमेट्री सही नहीं बनी हुई है, इसको ऐसे लिखो alkyne, ठीक है। अब इसमें याद करने लायक पॉइंट क्या है, इसमें बुलेट पॉइंट ये है, ये हमारा सिस है मैलिक एसिड ना, इसका हमने इलेक्ट्रोलिसिस किया तो क्या बना alkyne, यही CO2 CO2 निकल गया, डॉट बन के alkyne. अगर मैं इसकी ट्रांसफॉर्म ले लूं तो बताओ, अगर मैं इसकी ट्रांसफॉर्म ले लूं फ्यूमरिक एसिड और फिर इलेक्ट्रोलिसिस करूं तो ट्रांसफॉर्म में बताओ क्या बनेगा, क्या ट्रांस में alkyne बनेगा कि नहीं बनेगा? अगर हम ट्रांसफॉर्म लेंगे पहले वही CO2 निकलेगा और ये रेडिकल रेडिकल बनेंगे। एक बार रेडिकल बन गया ना तो फिर वो सिस हो ट्रांस हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, अल्टीमेटली ये ट्रिपल बॉन्ड बन जाएगा, यानी क्या बनेगा हमारे पास alkyne. ये समझ गए आप, ठीक है। तो सिस होगा या ट्रांस होगा हमारे पास alkyne बनेगा। चलो नेक्स्ट प्रिपरेशन, कैल्शियम कार्बाइड। ये कैल्शियम कार्बाइड का हाइड्रोलिसिस करेंगे तो बन जाएगा हमारे पास एसिटिलीन। एक हमारा आयोडोफॉर्म, आयोडोफॉर्म या क्लोरोफॉर्म या हेलोफॉर्म। आयोडोफॉर्म जैसा हमने क्लोरोफॉर्म में बनाया ना, वैसे ही हम सेम आयोडोफॉर्म में भी बना सकते हैं। आयोडोफॉर्म 6 मोल ऑफ एजी से क्या बनेगा बताओ, ये बनेगा alkyne plus 6 mole of AgI, iodoform. ये बात समझ में आ गई, ठीक है। चलो alkyne की कुछ प्रॉपर्टीज लिखी है। Alkyne are colourless, odourless, tasteless, partially soluble in water, ठीक है ना। और C four alkyne are gases, five to eleven liquid, बारह के ऊपर है हमारे सॉलिड। और मेन चीज क्या है alkyne की, थर्मोडायनेमिक स्टेबिलिटी में alkyne सबसे क्या होता है, अनस्टेबल होता है, ठीक है। अब alkyne पे करेंगे हम, नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं alkyne का एडिशन। पहले एक बार ब्रीफ रिव्यू कर लेते हैं। मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा आपको, उस क्वेश्चन का आंसर करना है, फिर अपन आगे रिएक्शन पे जाएंगे, ठीक है। चलो एक छोटा सा इंटीजर टाइप का क्वेश्चन ट्राई करते हैं। अब तक जो आपने पढ़ा ना उसके बेसिस पे आपका आंसर एकदम करेक्ट होना चाहिए। ये छह ऑप्शन दे रखे हैं। Number of reaction in which alkyne is the product, in which of the following reaction alkyne is the final product. Out of six बताओ कितना है, क्या आंसर है, four, five, six, what is your answer?
वीडियो पॉज कर लो, अच्छे से सोच लो, फिर आगे बढ़ेंगे। चलो क्या रहा बताओ, ए में बनेगा कि नहीं बनेगा? ए में बनेगा ना, दो बार E2 करेंगे, दो बार HBr निकल के क्या बनेगा? प्रोपाइन। इसमें भी NaNH2, NaNH2, दो बार HBr निकल के बनेगा alkyne, तो बी में बनेगा। सी में नहीं बनेगा, इसमें HBr निकल के क्या बनेगा? प्रोपीन। डी में, इसमें आयोडोफॉर्म से अभी हमने क्या कहा था, आयोडोफॉर्म से alkyne six mole of AgI था ना, दो आयोडोफॉर्म सिक्स एजी से बनेगा। यानी हमने ए बनाया, बी बनाया, सी नहीं, सी से नहीं बनाया ना। इलेक्ट्रोलिसिस में किससे बनेगा, सिस से या ट्रांस से? अभी हमने डिस्कस किया था सिस या ट्रांस कोई भी हो, इलेक्ट्रोलिसिस करके ये क्या बनेगा? एसिटिलीन। ये बनाया था, तो डी में भी बनेगा, ई में बनेगा। एफ में अगर इसमें हम जिंक डाल दें तो Z N B R two, Z N B R two निकल के ये बनेगा alkyne. समझ गए? एफ। तो आउट ऑफ सिक्स कितने में alkyne बना? ये सब इंपॉर्टेंट प्रिपरेशन है ना, आपको ऐसे मतलब हर एक फंक्शनल ग्रुप पूरा ध्यान होना चाहिए। तो आउट ऑफ सिक्स कितने में बना alkyne? फाइव। कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना कि क्या आपने आंसर फाइव सोचा था या कुछ और सोचा है, तो वो भी बताना, ठीक है। चलो अब आगे बढ़े, अब alkyne की रिएक्शंस करते हैं। चलो आगे बढ़े। अब एक थोड़ा सा ना मैं प्रैक्टिस करवाता हूं आपको स्टेप अप ऑफ alkyne. ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है अभी जो हमने की थी ना। देखो ये रोड मैप टाइप के क्वेश्चन करेंगे। जैसे alkyne में आपने NaNH2 डाल दिया तो पहले क्या होगा, एसिड बेस, इसमें आपने मिथाइल आयोडाइड डाल दिया, कौन सा मैकेनिज्म हुआ, SN2, इससे क्या बना, प्रोपाइन, ये बना ना, ठीक है। दूसरा एग्जांपल लेते हैं। ये है हमारा प्रोपाइन, इसमें सोडा एमाइड डाला, अमोनिया बन जाएगा एसिड बेस के साथ, एसिड बेस हुआ, ये बना। इसमें हमने मिथाइल आयोडाइड डाला, तो कौन सा मैकेनिज्म हुआ बताओ भाई, SN2। SN2 से क्या बनेगा, टू ब्यूटाइन, ठीक है। अब आगे चलें, टू ब्यूटाइन में अगर हम डालें S2 PD calcium carbonate, तो इससे क्या बनेगा बताओ, सिस एल्कीन। और सिस में अगर हम ऐड करें कोल्ड KMnO4, पिछले लेक्चर में सुपर ट्रिक बताई थी, याद है आपको? क्या बनेगा बताओ? अगर सिस में कोल्ड KMnO4 डालोगे, सिस क्या होता है? प्लस, कोल्ड KMnO4 क्या होता है? प्लस, प्लस प्लस से क्या बनेगा? प्लस, प्लस मतलब दोनों OH सेम साइड में, सेम साइड में मतलब ये क्या बना हमारा मीजो, प्लेन ऑफ सिमेट्री है ना, ये प्लेन ऑफ सिमेट्री है मीजो, समझे आप? ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। स्टेप अप, कार्बन भी बढ़ गए, लिनलार्ड कैटलिस्ट और कोल्ड KMnO4। Cold KMnO4 का नाम क्या था? बेयर्स रिएजेंट। कैसा एडिशन करता है? सिन। इसको लिखो अच्छे से एक बार। चलो एक और प्रैक्टिस करते हैं। प्रोपाइन, पहले अपन सोडा एमाइड डालेंगे तो एसिड बेस होके क्या बनेगा? सॉल्ट बन गया। फिर अगेन मिथाइल आयोडाइड, ये कौन सा मैकेनिज्म हुआ? SN2, ये बन गया। इसमें ऐड करेंगे सोडियम लिक्विड एमोनिया, क्या बनता है सोडियम लिक्विड एमोनिया से बताओ? ट्रांस, ट्रांस बनता है ना। इसमें अगर हमने ऐड किया B R two C C L four, B R two C C L four से कैसा एडिशन होता है? एंटी। ट्रांस मतलब माइनस, बी आर टू मतलब माइनस, तो माइनस माइनस से क्या बनेगा? प्लस, प्लस मतलब दोनों बी आर सेम साइड में, यानी ये बना हमारा मीजो। और इसी में अगर कोल्ड KMnO4 डाला तो कोल्ड के माइनस, कोल्ड KMnO4 सिन एडिशन मतलब प्लस, माइनस प्लस से क्या बनेगा? माइनस, यानी ये और प्लस इसकी मिरर इमेज, यानी क्या बना? रेसिमिक। और इसमें अगर मैं S2 metal डालूंगा तो ये ब्यूटेन बन जाएगा, no chiral centre, no stereochemistry, है ना। और करते हैं, इसमें अगर मैं ऐड करूं B S three T H F and S two O two O H minus, तो कौन सी रिएक्शन होगी? H B O. H B O में क्या होता है? Addition of water according to Markovnikov, anti Markovnikov. इसमें तो फर्क ही नहीं पड़ता ना, सिमेट्रिकल है। कहीं मार्कोनिकॉफ करो, एंटी मार्कोनिकॉफ, तो वाटर लगा के टॉटोमेरिज्म कर दोगे तो क्या बनेगा? कीटोन। या इसमें कर दूं मैं OMDM, addition of water according to anti Markovnikov, तो मार्कोनिकॉफ करो या एंटी मार्कोनिकॉफ करो सेम होगा। कैसे? वैसे आप समझने के लिए समझ लें कि पहले वाटर ऐड किया तो ये इनॉल बना और इंटरमीडिएट टॉटोमराइज होके कीटोन बन गया। तो एच बी ओ है चाहे ओएमडीएम, उसमें हम एच और ओ एच लगाएंगे और फिर उसका टॉटोमरिज्म करके कीटोन बना देंगे। तो alkyne से एल्कीन जा सकते हो, एल्कीन से आगे सिन एडिशन वगैरह ये सब मैकेनिज्म कर सकते हो आप। ये रोड मैप टाइप के या फ्लो चार्ट टाइप के क्वेश्चंस अपन कर सकते हैं। आगे बढ़े, चलो ये बताओ, how will you convert, अगर मैं बोलूं कि आपको कन्वर्ट करना है this alkyne, ये मीजो बनाना है, मीजो बना सकते हो आप? मीजो कैसे बनाएंगे बताओ? अभी कराया मैंने, थोड़ा आप सोचो पहले ना, डायरेक्ट आंसर मत देखो, सोचो कैसे बना सकता हूं मैं। पहले आपको दो कार्बन बढ़ाने पड़ेंगे, तो कार्बन कैसे बढ़ाएंगे? Twice of N N S two and twice of C S three I, ये बन गया है ना। इसमें फिर आगे क्या ऐड करेंगे, क्योंकि हमको सिस बनाना पड़ेगा ना, S two palladium calcium carbonate, ये बन गया सिस। सिस मतलब प्लस, ये भी प्लस बन रहा है तो हमको ऐड करना चाहिए प्लस, प्लस मतलब क्या ऐड करेंगे, कोल्ड KMnO4। समझ गए आप? ठीक है, चलो अब मैं आपको alkyne की एक रिएक्शन बताऊंगा अलग से, वेरी इंपॉर्टेंट, मोस्टली उसी पे क्वेश्चन आते हैं ना। बाकी alkyne की छोटी मोटी रिएक्शंस हैं, दो alkyne की रिएक्शंस इंपॉर्टेंट है, एक तो ये स्टेप अप कार्बन बढ़ाने वाली, और दूसरी और वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है कुचरोव। कुचरोव मतलब हाइड्रेशन ऑफ alkyne. हाइड्रेशन का मतलब क्या है? Addition of water on alkyne, है ना। तो हम लोग अगर मैकेनिज्म लिखें कुचरोव का, तो ये इथाइन है, मैं ये एग्जांपल लेता हूं प्रोपाइन का, इसमें ऐड करो HgSO4 and dilute H2SO4, तो बनता है ketone. Addition of water according to Markovnikov, इसमें वाटर का एडिशन होता है अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉफ, है ना। अब एक बार इसका मैकेनिज्म देख लो, क्योंकि इससे बेस्ड alkyne की सारी रिएक्शन सॉल्व हो जाएगी। कुचरोव कर लिया मतलब alkyne पूरा हो गया। तो सबसे पहले alkyne जो है एक न्यूक्लियोफाइल है और वो Hg plus two से रिएक्ट करके क्या बनाएगा, नॉन क्लासिकल कैटायन। यहां तक ठीक है। अब एक चीज आपको बढ़िया से याद रखनी है, ये वाला स्टेप इंपॉर्टेंट है। क्या याद रखना है कि रिंग में कभी भी चार्ज हो, जैसे ये रिंग में पॉजिटिव चार्ज है ना, तो अटैक कहां होगा, हमेशा न्यूक्लियोफाइल का अटैक स्टेबल कैटायन होगा। रिंग में चार्ज होगा, न्यूक्लियोफाइल का अटैक स्टेबल कैटायन पे होगा। क्या कहना चाह रहा हूं मैं, ये टू डिग्री है, ये वन डिग्री है, तो nucleophile attack on stable cation, stable cation पे रिंग में चार्ज में अटैक होता है, है ना, ठीक है। इसका एक्सप्लेनेशन है पूरा, लेकिन आप ये समझो, आप इसको याद कर लो बढ़िया से कि रिंग में कभी भी चार्ज हो, attack of nucleophile on stable cation, तो इससे क्या बनेगा, टू डिग्री पर अटैक हुआ, ये बना एच जी प्लस वन। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ये हाइड्रोजन एसिडिक है, ये H प्लस देगा, तो ये जो बॉन्ड पेयर है ना, it will abstract this H, bond pair इस H को लेगा, तो ये बनेगा enol and H G plus two, है ना। इसका आगे करो टॉटोमेरिज्म, तो ये बन गया कीटोन। तो आपको है ना कई तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है कि जैसे व्हाट इज द प्रोडक्ट, आप प्रोडक्ट तो सीधा भी बना सकते हो, addition of water according to Markovnikov. तो मार्कोनिकॉफ क्या कहता था कि H कहां लगाओ, जहां पे कार्बन ज्यादा, तो H यहां लगेगा, OH यहां लगेगा। उसके बाद ये इनॉल बना, उसका टॉटोमेरिज्म कर दिया, कीटोन बन गया, है ना। मैकेनिज्म कैसे होता है, इसमें कोई रीअरेंजमेंट वगैरह नहीं होंगे, यानी शिफ्टिंग वगैरह कुछ नहीं होगी, नॉन क्लासिकल कैटायन। दूसरी बात क्या याद रखनी है, attack on stable carbocation, stable carbocation पर अटैक, तो टू डिग्री और वन डिग्री में किस पर अटैक करेंगे, टू डिग्री पर अटैक करेंगे। क्लियर है ये, ठीक है। चलो इसको लिख लो एक बार अच्छे से, ये मैकेनिज्म लिख लो, ये किया मतलब alkyne पूरा हो गया आपका। देखो अब जैसे मैं आपको ये बोलूं कि ये प्रो, ये alkyne है, इसमें कुचरोव करो H G plus two and H two S O four, तो आप प्रोडक्ट तो सीधा बना सकते हो। कैसे, addition of water according to Markovnikov. Markovnikov क्या कहता था, हाइड्रोजन कहां लगेगा, उस कार्बन पे जहां हाइड्रोजन ज्यादा, देखो मार्कोनिकोव को डेफिनेशन एल्कीन alkyne के लिए थी, अगर आप NO2 NO2 लगाओगे तो वहां नहीं लगेगा, वहां तो स्टेबिलिटी ऑफ कैटायन देखनी पड़ेगी अपने को। CCl3 लगा दिया, CF3 लगा दिया, वो तो हमने लगा दिया। Markovnikov definition is applicable for pure alkene and alkyne, है ना। ये इनॉल बना, इसका टॉटोमेरिज्म करके ये बन जाएगा कीटोन। गॉट इट? ठीक है, इसका एक बार मैं चाह रहा हूं पूरा मैकेनिज्म लिखो। क्या मैकेनिज्म था? पहले एच जी प्लस टू पे अटैक, क्योंकि ये लिख डाला तो लाइफ alkyne की एकदम जिंगा लाला है ना। अटैक ऑन स्टेबल कैटायन, तो लेफ्ट में अटैक करेंगे रेजोनेंस स्टेबलाइज कैटायन, इससे बन जाएगा ये इनॉल, और इसको टॉटोमेरिज्म करेंगे तो ये बनेगा कीटोन। अभी मैं आपका टेस्ट लूंगा पूरा, कुचरो पे एक्सक्लूसिव टेस्ट होगा, ओनली ऑन कुचरो। लेक्चर के लास्ट में सिर्फ कुचरो पे एक टेस्ट करेंगे, ठीक है। तो समझ गए आप? अच्छा, अगर मैं एक और एग्जांपल ले लूं, आपको सिंपल एसिटिलीन दे दूं और बोलूं कि इसमें H G S O four and dilute H two S O four डाल दो, तो आप क्या करोगे? सिमेट्रिकल है ना, किसी पे भी एच, किसी पे भी ओ एच, फिर टॉटोमेरिज्म, ये बन जाएगा। गॉट इट? ठीक है, बढ़े आगे। चलो अब ये कुछ रिएक्शन देख लेते हैं। alkyne क्लोरीनेशन इंपॉर्टेंट तो कुछ रो है, ठीक है, बाकी तो ठीक है। Cl2 डालोगे तो क्या होगा? ट्वाइस ऑफ Cl2, यहाँ भी Cl, यहाँ भी Cl, और ऊपर भी Cl, ऊपर भी Cl लग जाएंगे। फिर वापस जिंक डालोगे तो ZnCl2, इससे बनता है, इसको नाम को, इसको वन टू डाइक्लोरोइथीन को क्या बोलते हैं? वेस्ट्रॉन, है ना। तो बेसिकली alkyne से वेस्ट्रॉन बनाने का तरीका है ये। ऐसे ही दूसरा है हमारा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एंड हीट, तो इसमें क्या निकाला है? HCl निकाल दिया basically, strong base and heat, base डाला तो H पाई बॉन्ड बना, Cl निकल गया। ये जो बना इसका नाम है वेस्ट्रोसॉल। प्रिपरेशन ऑफ कंपाउंड है, कोई खास बात नहीं है इतनी। ऐसी alkyne का एडिशन होता है, वाटर डालोगे तो OH लगेगा यहाँ पे, ठीक है ना। alkyne में Br2 डालोगे तो Br Br लगेंगे, Br2 water डालोगे तो OH लगेगा। ऐसे I2 डालोगे तो II लग जाएंगे।
और एमोनिया डाल के आई टू डाला तो क्या फर्क पड़ेगा, एमोनिया इसका एच ले लेगा तो ये माइनस बनेगा, फिर आई टू पे रिएक्शन तो सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा ना, ये दो बार कर दो, दो बार एमोनिया, दो बार एच, दो बार आई टू, तो बनेगा डाई आयोडो एसिटिलीन। तो मतलब इस एग्जांपल में ये समझाना चाह रहे हैं कि अगर आपने बेस डाल दिया ना तो एच निकल के सी माइनस बना, फिर आई टू पे अटैक करके आयोडीन आयोडीन लग गया। एक ये ध्यान रखो, अगर हम alkyne में एच एक्स डालते हैं तो पहले मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग यहाँ एच लगेगा, यहाँ एक्स, ये लग गया। फिर अगेन एच एक्स डालेंगे तो अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉफ यहाँ एच लगेगा और यहाँ एक्स, तो क्या बन जाएगा हमारा जेम। हमने दो बार मार्कोनिकॉफ एडिशन कर दिया, एच यहाँ एक्स यहाँ, फिर अगेन मार्कोनिकॉफ हाइड्रोजन कहाँ लगता है, जहां कार्बन, उस कार्बन पे लगेगा जहां हाइड्रोजन ज्यादा, तो ये एच एक्स, समझ गए। ये सेम एग्जांपल दे रखा है, एच बी आर लगाया तो यहाँ एच बी आर, फिर अगेन यहाँ पे ये अगेन एच बी आर, तो क्या बन जाएगा हमारे पास जेम। तो alkyne में अगर आपने दो बार मार्कोनिकॉफ किया ना, alkyne में दो बार मार्कोनिकॉफ किया तो आपका प्रोडक्ट बन जाएगा जेम, ठीक है। HOCl डालोगे तो क्या होगा बताओ, HOCl डालोगे तो OH माइनस सी एल प्लस, तो ये ऐड हो जाएंगे। alkyne में कौन सी रिएक्शन होती है, एडिशन, ये ऐड हो जाएगा। मैकेनिज्म कैसे, पहले Cl plus पे अटैक, तो Cl पे अटैक होगा तो ये बनेगा, और रिंग में जब चार्ज होता है तो बताओ अटैक कहाँ होता है, स्टेबल कैटायन। अभी हमने डिस्कस किया था टू डिग्री और वन डिग्री में से कहाँ अटैक होगा, टू डिग्री पे, तो क्या बनेगा बताओ, R O H double one C S C L, ये आ गया। अगेन इसमें एच ओ सी एल डालो, ये बना C L plus O H minus, ये पाई बॉन्ड का अटैक, तो ये बनेगा हमारे पास ये पॉजिटिव, और रिंग में चार्ज आएगा तो अटैक कहाँ होगा, स्टेबल कैटायन। तो ये रेजोनेंस स्टेबलाइज कैटायन है ना, ऑक्सीजन के पास है। फिर इससे निकाल लो वाटर, तो ये बन गया, ठीक है ना। बस हमने अभी थोड़ी देर पहले क्या किया था, अभी जब हमने alkyne पे दो बार एच बी आर डाला था, यहाँ दो बार एच लगाया, दो बार बी आर, HOCl डाला तो हमने क्या किया, यहाँ पे दो बार सी एल प्लस और यहाँ पे दो बार ओ एच माइनस। और मैकेनिज्म कैसे होगा, non classical cation attack on stable carbocation.
ये है हमारा कार्बोऑक्सिलेशन, कार्बोनिलेशन। कार्बोनिलेशन में क्या होता है, सीओ वाटर में क्या लगता है, एक कार्बन पे एच और एक कार्बन पे CO2H, है ना। एक रिएक्शन ध्यान रखो बस, कार्बोनिलेशन मतलब एच और CO2H। ये जो पूरा रिएक्शन दिखा रखा है ये मैं अभी आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया। ये कौन सा रिएक्शन है, HBO, यानी addition of water according to anti Markovnikov. तो एंटी मार्कोनिकॉफ में ये OH यहां लगेगा, फिर टॉटोमेरिज्म करके क्या बनेगा, ये एल्डिहाइड, है ना। और अगर सिमेट्रिकल alkyne है और आपने HBO किया तो टॉटोमेरिज्म होके क्या बनेगा, कीटोन, है ना। सब एडिशन हो रहा है alkyne पे, alkyne पे एडिशन ही रिएक्शंस होती है। ये मैंने आपको अभी बताई थी कुचरोव, कुचरोव का पूरा बताना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। देखो सेम चीजें हो रही है बार बार। इस बार हमें Hg के साथ अल्कोहल दे दिया, तो हमें Hg के साथ अगर मैं आपको ये बना के दे दूं और फिर अल्कोहल दे दूं, तो इस बार आप अटैक किसका करोगे, अल्कोहल का करोगे ना। फिर ये इंट्रामोलिकुलर प्रोटॉन ट्रांसफर ये बन गया। अब आपको फिर से अल्कोहल डालना है तो यहां लगेगा H और यहां लगेगा OR। मतलब सभी रिएक्शन में यही हो रहा है। alkyne के ऊपर आपको H, HBr लगाना है तो H यहाँ लगाओ, Br यहाँ लगाओ। अगर आपको OMDM HBO करना है तो H यहाँ लगाओ, OH लगाओ। अगर आपको अल्कोहल ऐड करना है तो H यहाँ लगाओ, OR यहाँ लगाओ, है ना। सेम ही टाइप की रिएक्शंस हो रही है, एडिशन एडिशन एडिशन। इंपॉर्टेंट कुछ रोग है। जैसे रबर वगैरह तो सिलेबस से हट गए हैं, फिर भी बता देता हूँ। HCN डालोगे तो क्या होगा, यहाँ लगेगा H, यहाँ लगेगा CN, addition reaction हो गया। और ये बनेगा एक्रिलोनाइट्राइल, इसको बोलते हैं एक्रिलोनाइट्राइल, जिससे आगे जाके क्या बनता है, पॉलीमर, पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल। और C L A S C L two डाला तो, C L A L C L two डाला तो एक कार्बन पे सी एल, एक कार्बन पे ए एस एल टू, तो ये क्या बनता है, लेविसाइट। लेविसाइट क्या है, पॉइजनस गैस है, powerful poisonous gas, 4 time more active than mustard gas. Mustard gas जो था अपना वर्ल्ड वॉर 1 में बहुत यूज होता है, बहुत हॉरिबल गैस है, उससे भी ज्यादा पॉइजनस होती है लेविसाइट।
मस्टर्ड गैस अगर देखा वर्ल्ड वॉर वन में जब यूज हुई ना, तो जिन सिपाहियों ने या जिन सोल्जर्स ने, आर्मी के जो लोग थे उन्होंने फ्रंट में थे, तो मस्टर्ड गैस छोड़ी। मस्टर्ड गैस बहुत हॉरिबल डिफेक्ट होते हैं एकदम, मतलब आपको मैं ये छोटा सा एक फोटोग्राफ दिखाता हूँ, है ना, ये फोटो देखो आप मस्टर्ड गैस की, इसमें आप देखोगे कि यार एकदम हॉरिबल बर्थ डिफेक्ट होते हैं। या मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, ऐसे वीडियो पे दिखाना अच्छा नहीं रहेगा, टेलीग्राम पे शेयर कर देता हूँ। डाइजोमीथेन को छोड़ो। अच्छा चलो alkyne के मैं और रिएक्शंस बता देता हूँ। अगर आपने alkyne में ओजोनलिसिस कर दिया ना, रिडक्टिव, तो एक पाई बॉन्ड ब्रेक होके कीटो कीटो, और alkyne में अगर आपने एच टू ओ टू डाल दिया तो पूरा pi bond triple bond break होके क्या बनेगा, एसिड। अब तुम बता सकते हो कि अगर इसमें मैं कुचरोव कर दूं तो क्या बनाओगे, addition of water according to Markovnikov, tautomerism करके ये कीटोन बन जाएगा। आप बता सकते हो अगर मैं इसमें दो मोल एच बी आर डालूंगा तो क्या बनाओगे, H H and B R B R, तो जैम बनाओगे या विसिनल बनाओगे, विसिनल बनाओगे। आप बता सकते हो अगर मैं इसमें दो mole S C L H O C L डालूंगा तो क्या होगा, C L C L and O H O H, water निकल के क्या बनेगा। और अगर मैं इसमें और क्या ऐड कर सकते हैं, एल्कोहल डाल दूं दो बार तो यहाँ ओ आर ओ आर, भाई हमको न्यूक्लियोफाइल का अटैक करवाना है ना, तो पहले एच जी प्लस टू से इसको इलेक्ट्रोफाइल बनाते हैं, फिर अल्कोहल का अटैक, तो क्या होगा बताओ, एक कार्बन पे दो ओ आर और यहाँ एच एच, है ना, क्या बन जाएगा, एसिटल बन जाएंगे, एसिटल, ठीक है। और टेस्ट फॉर alkyne क्या करना है आपको, सीधा याद रखो, टेस्ट फॉर alkyne में अगर हमारे पास टर्मिनल alkyne है, इसमें सोडियम डालोगे तो एस टू गैस इवॉल्व होगी, तो ऑब्जर्वेशन आ जाएगा ना एस टू गैस का। इसमें क्यूप्रस क्लोराइड डालोगे तो कौन सी पीपीटी आ जाएगी? Red PPT. इसमें एमोनिकल AgNO3 डालोगे टॉलेंस, तो कौन सी पीपीटी आ जाएगी? White PPT. ये तीनों याद रखो। ये test to differentiate terminal and non terminal. Suppose करो वन ब्यूटाइन है, टू ब्यूटाइन है, तो वन ब्यूटाइन में तो ये H2 gas देगा, ये रेड पीपीटी देगा, व्हाइट पीपीटी देगा। और अगर ये टू ब्यूटाइन हुआ तो ये व्हाइट पीपीटी नहीं देगा, ये रेड पीपीटी नहीं देगा, और टू ब्यूटाइन में सोडियम मेटल डालेंगे तो H2 gas नहीं आएगी, है ना। कौन सी रिएक्शन स्टार्ट हो जाएगी? रिएक्शन क्या हो जाएगी? बर्च रिडक्शन स्टार्ट हो जाएगा, है ना। ये नोट कर लो। अभी मैं टेस्ट लूंगा इसका भी, टेस्ट का, तो आप जो लिख रहे हो ना, पढ़ रहे हो, उसको बड़ा ध्यान से पढ़ना, क्योंकि मैं, मेरी आदत है थोड़ा पढ़ाया फिर टेस्ट लिया, फिर पढ़ाया फिर टेस्ट लिया, ठीक है। चलो तैयार हो इस टेस्ट के लिए? एक टेबल बनाओ छोटी सी, यहां लिखो आप वन टू, टू ब्यूटाइन, फिर एक वन ब्यूटाइन, फिर एक साइक्लोहेक्सीन, साइक्लोहेक्सेन, है ना। अब पहला आपको ये सब रिएक्शन करनी है H2 gas with sodium metal, दूसरा आपको करना है रिएक्शन विद एमोनिकल AgNO3, तीसरा करना है रिएक्शन विद क्यूप्रस क्लोराइड, और चौथा आपको करना है कोल्ड KMnO4 का ऑब्जर्वेशन क्या था? डीकलराइजेशन ऑफ, नहीं, MnO2 का ब्राउन पीपीटी। पांचवा करना है Br2, decolorization of Br2, brown to colourless, Br2 water और Br2। आपको फिल करना है कौन कौन देंगे। चलो पॉज कर लो वीडियो, ट्राई करो, फिर मैं आंसर बताता हूं। बताओ कौन कौन सोडियम मेटल के साथ H2 gas देगा? ये तो नहीं देगा, टर्मिनल alkyne देगा, एल्किन नहीं देगा, एल्किन तो नो रिएक्शन है। कौन एमोनिकल AgNO3 से कौन रिएक्ट करेगा? टर्मिनल alkyne, एल्किन नहीं करता, एल्किन नहीं करता है। Cu2Cl2 के साथ रेड पीपीटी कौन देगा? टर्मिनल alkyne, एल्किन एल्किन नहीं देगा। कोल्ड KMnO4, ये कोल्ड KMnO4 किसकी रिएक्शन है? बेयर्स रिएजेंट, डायोल बनाता ना, विसिनल डायोल। कोल्ड KMnO4 किसकी रिएक्शन है?
फॉर अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, यानी एल्कीन और alkyne दोनों की है, यानी alkene and alkyne give positive test with cold KMnO4। Decolorization of Br2 test for unsaturated hydrocarbon. Unsaturated hydrocarbon मतलब alkyne as well as alkene, not alkane. यानी सी डबल बॉन्ड सी जो होता है ना हमारा एल्कीन और alkyne में, उनका ये टेस्ट है। तो इसमें आपका एल्कीन alkyne के सारे टेस्ट कवर हो गए। तो अगर आपको डिफ्रेंशिएट करना है टर्मिनल नॉन टर्मिनल alkyne को, तो इन तीनों से अपन डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। ठीक है, बढ़े आगे, शुरू करें कुचरोव का टेस्ट। चलो एक नोट और लिख लो आप, conversion of terminal to non terminal alkyne and vice versa. अगर मैं आपको बोलूं कि आपको कन्वर्ट करना है वन ब्यूटाइन से टू ब्यूटाइन, तो ये क्या हुआ हमारा टर्मिनल alkyne, वो हुआ नॉन टर्मिनल alkyne. वो कैसे करते हैं? Alcoholic KOH and heat. Stable कौन सा alkyne है, वन या टू? ये ज्यादा स्टेबल है because of more alpha H. तो what is the driving force of forward reaction? Thermodynamic stability. तो आप जैसे वन ब्यूटीन को हीट करो टू ब्यूटीन बन जाएगा, वन ब्यूटाइन को हीट करो ये टू ब्यूटाइन बन जाएगा, सिस टू ब्यूटीन को हीट करो ट्रांस बन जाएगा। तो जब भी अपन हीटिंग करते हैं ना तो वो स्टेबल प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाता है, है ना। तो ये ड्राइविंग फोर्स तो ये हो गया। अगर आपको उल्टा करना है, टू ब्यूटाइन से वन ब्यूटाइन बनाना है, तो वो आता है soda amide and paraffins. Soda amide में क्या होगा कि जब अपन ये रिएक्शन करते हैं ना पूरी, तो लास्ट में जाके इसका एक पूरा मैकेनिज्म है, उसमें लास्ट में जाके ये सॉल्ट बनता है, ये बनता है आयनिक। और पैराफिन्स जो है ये हमारे नॉन पोलर हैं, ये पोलर है, ये नॉन पोलर है। तो जब आप बैकवर्ड में एन एन एस टू को हीट करते हो तो लास्ट में जाके ये बनता है, ये इनसॉल्युबल बनता है। इनसॉल्युबल बनने का मतलब ये रिएक्शन बैकवर्ड हो जाएगी पूरी, है ना। तो बैकवर्ड का ड्राइविंग फोर्स क्या है? Precipitation of the product. Forward का ड्राइविंग फोर्स क्या है? Stability of the product. तो आप ध्यान रखो कि जब भी वन ब्यूटाइन को हीट करेंगे टू ब्यूटाइन बनेगा, और टू ब्यूटाइन में एन एन एस टू करेंगे तो वन ब्यूटाइन बन जाएगा। इन सब में इंपॉर्टेंट रिएक्शन कौन सी है हमारी? कुचरोव। आएगा तो कुचरोव भी, ठीक है। चलो तैयार हो कुचरोव के टेस्ट के लिए? तो पूरा आपने ये रिवीजन कर लिया हो, तो अब अपन कुचरोव पे चलें। हाँ, एक ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन और रहेगी। एक और इंपॉर्टेंट रिएक्शन कौन सी है alkyne की? When 3 mole of alkyne passes through iron tube, ये क्या बन जाता है? बेंजीन। ट्राइमराइजेशन होके बेंजीन बन जाता है। प्रिपरेशन ऑफ एल्केन में भी आएगा ये।
ऐसे ही when three mole of propyne इसमें आयरन ट्यूब से पास करेंगे, सेम मैकेनिज्म, तीनों को जोड़ना है ना, तो H की जगह पे मिथाइल लगाने हैं, तो ये क्या बनेगा? मेसेटलीन, 135 मेसेटलीन। ठीक है, तो तैयार हो अब, इसको भी नोट कर लो, इंपॉर्टेंट है ये भी। ये ये किस लिए इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये हमारा एलिफेटिक से एरोमेटिक जा रहा है, एलिफेटिक से एरोमेटिक जा रहा है। चलो अब करें अपन कुचरोव का टेस्ट। चलो शुरू करें alkyne के टेस्ट के लिए। पहला question, Kucherov reaction is, Kucherov reaction क्या है? हाइड्रेशन ऑफ एल्कीन या हाइड्रेशन ऑफ alkyne? इसको अपन बोलेंगे hydration of alkyne not alkene, यानी करेक्ट आंसर क्या होगा हमारा? B. Intermediate in Kucherov, Kucherov में इंटरमीडिएट क्या है? कुचरोव में इंटरमीडिएट क्या होता है हमारा? इनॉल। इनॉल को बोलेंगे इंटरमीडिएट। चलो कलर सेलेक्ट जरूरत नहीं है। तो आंसर क्या रहेगा इसमें? आंसर रहेगा हमारा A. Product of Kucherov reaction is, Kucherov का प्रोडक्ट क्या बनता है, अल्कोहल या कीटोन? इसका क्या बनेगा? कीटोन, है ना। alkyne में वाटर ऐड होके टॉटोमेरिज्म हो जाता है। प्रोपाइन में कुचरोव करेंगे तो क्या होगा? प्रोपाइन में कुचरोव करोगे तो यहाँ क्या लगेगा? H, और यहाँ क्या लगेगा? OH, वो टॉटोमेरिज्म होके प्रोपेनॉन। इस alkyne में कुचरोव करेंगे तब इसमें भी H OH लग के टॉटोमेरिज्म यानी कीटोन। सिक्स में बताओ, इसमें कुचरोव करोगे तो यहाँ क्या लगेगा? H, और यहाँ लगेगा OH, और टॉटोमेरिज्म हो जाएगा ना, तो क्या बनेगा? अल्फा हाइड्रोक्सी। यहाँ डबल बॉन्ड लगेगा ना, यहाँ डबल बॉन्ड O आएगा तो उसके अल्फा पे OH, alpha hydroxy. Number of reaction is ketone will formed. इन तीन रिएक्शन में से कितने रिएक्शन में कीटोन बन रहा है? नंबर ऑफ रिएक्शन, यानी ये ये नहीं है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ऑप्शन वन टू थ्री। पहले में बताओ कीटोन बनेगा ना इसमें, यहाँ H और OH लगेगा, टॉटोमेरिज्म हो गया कीटोन। पेन का कलर थोड़ा चेंज हो गया है, चलो इसमें कीटोन बनेगा, इसमें भी H OH लगाओगे यहाँ कीटोन बनेगा, इसमें यहाँ कीटोन बनेगा, इसमें यहाँ कीटोन बनेगा। तो कितनी रिएक्शन में कीटोन बना बताओ? तीन रिएक्शन में कीटोन बना, तो आंसर कितना आएगा इसका? थ्री। एट्थ का प्रोडक्ट क्या बनेगा बताओ?
इसका भी कीटोन, हाँ सही है, इसका भी कीटोन बन जाएगा ना हमारे पास, ठीक है ना। ऐसे पीछे वाला का भी प्रॉपर लिख लेता हूं मैं। इसमें बनेगा ये कीटोन, इसमें भी एच ओ एच लगाओगे तो ये बनेगा कीटोन, इसमें भी एच ओ एच टॉटोमेरिज्म करेंगे तो क्या बनेगा, ये बनेगा कीटोन। इन सब में ये कीटोन बनेंगे, है ना। इसमें क्या बनाया था हमने, अल्फा हाइड्रोक्सी, ये कीटोन। इसमें भी सिमेट्रिकल था ना, तो दोनों तरफ हम ना आर और एक आर। प्रोपाइन में पहले क्या बनाया था हमने, इनॉल, फिर टॉटोमेरिज्म करके कीटोन, यही किया था ना हमने। चलो, तो कुचरों में कीटोन बनता है एक्सेप्ट एसिटिलीन। इसमें क्या बनेगा, यहाँ पे H और यहाँ पे OH, फिर टॉटोमेरिज्म करेंगे तो ये बनेगा कीटोन। इसमें भी क्या होगा, कुचरोव करेंगे तो यहाँ लगेगा H, यहाँ लगेगा OH। स्टेबल कैटायन पे ना, स्टेबल कैटायन पे OH लगाना, तो स्टेबल कैटायन इधर बनेगा, क्यों, रेजोनेंस स्टेबलाइज। तो इससे बनेगा क्या, इससे बनेगा पीएच, ये तो हो गया था ना, हाँ, PH C double bond O C S two C S three ketone. इसमें पूछा है ए बनेगा, ए टॉटोमराइज करके बी बनेगा, तो ए तो क्या बनेगा, addition of water according to Markovnikov, यानी ए बनेगा हमारा ये इनॉल, और इनॉल को आगे टॉटोमेरिज्म करेंगे तो ये बनेगा ketone. Best method for preparation of two pentanone, बताओ इन दोनों में से कौन सा बेस्ट मेथड है प्रिपरेशन ऑफ टू पेंटेनॉन। पहले तो चलो आप ट्राई करो फिर बताता हूँ। बेस्ट मेथड में पहले देखना कि टू पेंटेनॉन बन रहा है नहीं बन रहा है। इसमें अपन H और OH ऐड करेंगे, फिर टॉटोमेरिज्म करेंगे तो टू पेंटेनॉन बन रहा है, बन रहा है। इसमें भी यहाँ पे H और OH ऐड करेंगे, इधर OH और इधर H लगाएंगे तो टॉटोमेरिज्म करेंगे तो टू पेंटेनॉन बन रहा है, यस बन रहा है, दोनों में ही बन रहा है। तो अब डिसाइड कैसे करेंगे बेस्ट कैसे बन रहा है बताओ, ए में या बी में?
डिसाइड ऐसे करेंगे, पहले वाले में क्या होगा बताओ, ये बनेगा नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन, ये बनेगा। फिर रिंग में चार्ज होता है तो अटैक कहाँ करेंगे, टू डिग्री पे या वन डिग्री पे, ये वन डिग्री है, ये टू डिग्री है, अटैक करेंगे हम टू डिग्री कैटायन पे। ये समझ में आ रहा है, ठीक है। तो सपोज करो वाटर के सौ मॉलिक्यूल है, तो दस अटैक करेंगे वन डिग्री पे और टू डिग्री पे नाइन्टी अटैक करेंगे। क्यों अटैक करेंगे, क्योंकि टू डिग्री ज्यादा स्टेबल है। तो नाइन्टी इधर अटैक किया, दस अटैक किया, यानी ये प्रोडक्ट बना रफली ऐसे समझो नाइन्टी परसेंट, इसकी परसेंट यील्ड हुई नाइन्टी। लेकिन जो बी वाला है, बी वाले में जब अपन नॉन क्लासिकल कैटायन बनाएंगे तो अब अटैक अपन यहां भी कर सकते हैं, यहां भी कर सकते हैं। ये टू डिग्री है, ये टू डिग्री है, ये स्टेबल कैटायन है तो ज्यादातर अटैक इस पे होगा, तो बनेगा तो यही मेजर, लेकिन दोनों टू डिग्री है। तो अब कैसे होगा, सिक्सटी फोर्टी। मैंने सिक्सटी फोर्टी क्यों बोला कि दोनों टू डिग्री टू डिग्री है, तो अगर सिक्सटी वाटर ने अटैक किया तो ये रफली बना हमारा सिक्सटी परसेंट, यहाँ पे नाइन्टी अटैक हुआ तो ये क्या बना नाइन्टी परसेंट। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि टू डिग्री और वन डिग्री में टू डिग्री पे ज्यादा अटैक होंगे तो वो प्रोडक्ट ज्यादा बनेगा। दोनों टू डिग्री है ना, तो दोनों के बीच में डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ न्यूक्लियोफाइल जो है, या न्यूक्लियोफाइल बराबर ऑलमोस्ट बराबर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, तो हमारा प्रोडक्ट कम बनेगा, क्योंकि साथ में थ्री पेंटानॉन भी बन जाएगा इसके, एक टू पेंटानॉन बनेगा, एक थ्री पेंटानॉन बनेगा। यानी पूरे में कॉन्सेप्ट क्या था, स्टेबिलिटी ऑफ कैटायन। टू डिग्री पे पहले अटैक करना है, वन डिग्री पे करना है, दोनों टू डिग्री है तो प्रोडक्ट थोड़े कंपेरेबल अमाउंट बनेंगे। वन डिग्री टू डिग्री है तो ऐसे बनेंगे, टू डिग्री का ज्यादा वन डिग्री का कम। और अगर थ्री डिग्री वन डिग्री होता है ना, तो थ्री डिग्री का बहुत ज्यादा, वन डिग्री का बहुत कम। गॉट it? तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। अच्छा, एक अपन वो देख लेते हैं थोड़ा, मैं आपको एक alkyne पूरा हो गया, एक फ्लैश कार्ड दिखा देता हूँ, क्विक फास्ट फ्लैश कार्ड देख लेते हैं। चलो चलो at the end fast revision कर लेते हैं फ्लैश कार्ड से। देखो, sodium metal, terminal alkyne, non terminal alkyne. Sodium metal से क्या आएगा, H two gas, terminal alkyne में no H two gas. NaNH2 से ammonia evolve, no ammonia. Tollens reagent से टर्मिनल alkyne से व्हाइट पीपीटी, नो पीपीटी। और एमोनिकल से क्या आता है, रेड पीपीटी। यानी ये सब टेस्ट किसके आते हैं, टर्मिनल alkyne के, नॉन टर्मिनल में नहीं आएंगे, ठीक है। और ये हमने डिस्कस कर लिया alkyne ऑर्डरलेस एंड टेस्टलेस, ठीक है। सी फोर तक alkyne गैसेज हैं। और इसके अलावा जो खास बात है, एक ये वाला चार्ट, alkyne की रिएक्शंस है ना, alkyne कैसे बनाते हैं वो अपने मेथड और उसका पहले अपने क्वेश्चन भी किया था। अब इसकी रिएक्शन देख लो एक बार। सबसे इंपॉर्टेंट है कुचरोव, है ना, alkyne का कुचरोव कहाँ है, ये रहा हमारा कुचरोव। कुचरोव में क्या होता है, addition of water according to Markovnikov, H O H tautomerism करेंगे ये बन जाएगा। फिर ये कौन सी रिएक्शन है, एच बी ओ, क्योंकि सिमेट्रिकल alkyne है ना, एच ओ एच कहीं भी जोड़ो टॉटोमरिज्म करोगे कीटोन, ओजोनलिसिस करेंगे तो पूरा ब्रेक हो गया, ये एसिड एसिड बन जाएगा। और रिडक्टिव करेंगे तो डाई कीटो, ऑक्सीडेटिव करेंगे तो एसिड। और alkyne में अगर एस टू डालते हैं, लिंडलार कैटलिस्ट, ये भी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, दोनों एच सेम साइड से जाके क्या बनेंगे, सिस। सोडियम लिक्विड अमोनिया डालते हैं तो दोनों एच ऑपोजिट साइड से जाके क्या बनेंगे, ट्रांस।
और NaNH2 डाला और लिक्विड अमोनिया डाला, अगर टर्मिनल alkyne हुआ तो H2 gas आएगा। यहाँ पे R क्या होना चाहिए, H। देखो लिखा भी है कि अगर R1H है, सोडामाइड डाला तो H2 gas आ जाएगी। दो बार HX करेंगे तो क्या होगा बताओ, HH और यहाँ पे लगेगा XX, ये बन जाएगा ऐसे सिंपल। ये बात समझ में आ रही है। और H2 metal डाला तो सीधा एल्केन बन जाएगा। Br2 में कैसा होता है, एंटी एडिशन, तो Br Br anti लगेंगे तो ये क्या बन जाएगा हमारा ट्रांस, ठीक है। अगर पूरे में से सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन देखो ना तो तीन इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, एक तो है हमारी कुचरो और दूसरा लिंडलार और ये बर्च। ज्यादातर क्वेश्चन है ना इन तीनों में से ही आते हैं, तो समझ गए। तो इसी की तरह आपका alkyne चैप्टर पूरा हो गया मेरे हिसाब से। इसका एक अपन प्रैक्टिस सेशन हाइड्रोकार्बन का अलग से पूरा करेंगे, जिसमें एल्केन एल्किन alkyne के क्वेश्चंस करेंगे। तो नेक्स्ट सेशन अपना प्रैक्टिस सेशन रहेगा। तो अगले क्लास में आने के पहले ये सारे लेक्चर्स एक बार फास्ट रिवाइज करके देखना, टू एक्स पे स्पीड में फटाफट देख लेना, एक रफ पेज पे फास्ट फास्ट लिखते रहना तो काफी अच्छा हो जाएगा। बहुत इजी क्वेश्चन आते हैं neet में, एकदम डायरेक्ट सवाल आते हैं। आपको जितना मैं पढ़ा रहा हूँ ना, आप इतना पढ़ लोगे तो मुझे, और प्लस एनसीईआरटी, तो मेरा पूरा विश्वास है, एनसीईआरटी मैंने सब ज़्यादातर कवर कर ली है, पूरा विश्वास है कि आपका पूरे इस टॉपिक से आया हुआ क्वेश्चन आपसे जरूर बनेगा, अच्छे से बनेगा, ठीक है। चलते हैं फिर आगे, मिलते रहेंगे आगे, ऐसे ही अपन टॉपिक करते रहेंगे। मैंने एक Whatsapp ग्रुप भी बनाया है neet के बच्चों का, तो आप उस ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, उसके अंदर मैं कुछ पीडीएफ शेयर करूंगा, या आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, टेलीग्राम के अंदर मैं पीडीएफ वगैरह शेयर करूंगा, उसमें एक्स्ट्रा नोट्स वगैरह हैं वो भी शेयर करूंगा। और मेरे दिमाग में कुछ और अच्छी चीज़ आई रिलेटेड टू neet के बच्चों के लिए, तो उसके साथ मैं शेयर करूंगा, ठीक है। होपफुली आप अच्छा रैंक लेके आओगे। बस एक काम करो, एग्जाम नज़दीक आ जाए ना, तो एग्जाम नज़दीक आने समय एक काम करना है, अपनी मेहनत बढ़ानी है। तो थोड़ा रोज़ आधा घंटा एक घंटा अपने को मेहनत बढ़ानी है। एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है, थोड़ा दुनियादारी कम करनी है। हमारा दिमाग क्या होता है, हमारे दिमाग में जितनी इन्फॉर्मेशन जाएगी ना उसको वो प्रोसेस करेगा, लेकिन अगर आप दिमाग में सिर्फ पढ़ाई डालोगे तो पढ़ाई को प्रोसेस करेगा, पढ़ाई के साथ पॉलिटिक्स डालोगे, कुछ और गेम्स डालोगे, कुछ और डालोगे, उनको प्रोसेस करेगा। तो अभी एक तो अपने को सिर्फ neet से रिलेटेड न्यूज़ पढ़नी है, है ना, अपने को एकदम आउट ऑफ साइट भी नहीं होना है, neet से रिलेटेड न्यूज़ पढ़नी है और सिर्फ पढ़ाई की बातें दिमाग में डालनी है। घर में क्या चल रहा है, किसकी शादी है, किसका किसके साथ क्या चल रहा है, किसी से हमको कोई मतलब नहीं है, समझे आप। देश में इलेक्शन में क्या हो रहा है, कौन सी पार्टी कैसे है, किसी में पार्टिसिपेट नहीं करना है। अपने को पूरा फोकस जो है ना अपनी पढ़ाई पर रखना है। इस लेक्चर के बाद आप जितना पढ़ रहे हो उससे आधा घंटा और बढ़ाना है, ये सोचना है कि आज से मैं आधा घंटा और बढ़ाऊंगा। तो जैसे आपका एग्जाम होगा ना, एग्जाम से एक दो तीन दिन पहले तक अब लास्ट के दिनों में पढ़ाई कम करनी है, लेकिन एग्जाम के पहले, अभी जैसे मान लो एग्जाम के पहले एक महीना है, दो महीना है, तीन महीना है, तो दबा के पढ़ो एकदम, जितना मैक्सिमम पढ़ सकते हो उतना पढ़ो। शरीर बहुत इंटेलिजेंट होता है। मैंने आपको बताया होगा डेविड गॉगिंस के बारे में। डेविड गॉगिंस वो बंदा है जो है ना साढ़े चार हजार पुलअप्स लगाए उसने, वर्ल्ड रिकॉर्ड है, एक घंटे में साढ़े चार हजार पुलअप्स। आप ट्राई करना, अगर आपने कभी नहीं लगाए तो आपसे चार पुलअप में भी काफी स्ट्रेस होगा, चार भी नहीं लगेंगे। और बंदे ने साढ़े चार हजार पुलअप लगाए, दो बार नेवी सील बन चुका है वो। नेवी सील होता है अमेरिका के जो कमांडो, जैसे अपने यहाँ एनएसजी वगैरह उनके कमांडोज होते हैं, दुनिया की सबसे मुश्किल ट्रेनिंग होती है, उसमें दो बार कर रखा है। एक सौ पैंसठ किलोमीटर की डेथ रेस है, वो दौड़ चुका है। उसका रूटीन क्या है, वो सुबह उठता है और बारह माइल दौड़ता है। बारह माइल मतलब उन्नीस किलोमीटर के आसपास दौड़ता है पहले वो। और वो पहले उसकी बॉडी देखोगे, फोर्टी नाइन ईयर एज है उसकी अभी। तो उससे पूछा गया कि तुम ऐसा कैसे करते हो यार, मतलब कोई रेस आती है तुम डेढ़ सौ किलोमीटर दौड़ने निकल जाते हो, नेवी सील बना लेते हो, साढ़े चार पुलअप्स लगा लेते हो। उसने बोला कि हमारा शरीर जो है ना, बॉडी जो है ना, बहुत इंटेलिजेंट है, खुद ही ठीक कर लेता है, खुद ही परफॉर्म कर सकता है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिरेकल कर सकता है, दुनिया में सब काम कर सकता है हमारी बॉडी। लेकिन उस बॉडी को कंट्रोल कौन करता है? उस बॉडी को कंट्रोल करता है हमारा माइंड। तो जैसे हमको कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अचीव करना है तो हमको शरीर को ट्रेनिंग बाद में देनी है, पहले माइंड को देना है। माइंड अगर ट्रेंड हो गया तो हमारी बॉडी जो है वो तो ट्रेंड होगी ही होगी। तो वो क्या करता है, नाइन्टी मिनट का मेडिटेशन, नाइन्टी मिनट ध्यान लगाता है, दिमाग के रिलेटेड चीजें करता है वो, तो माइंड को ट्रेंड करता है। ऐसे ही हमें बड़े एग्जामिनेशन होते हैं, आईआईटी, neet, यूपीएससी, ये चैलेंजिंग एग्जाम है। आपको माइंड को ट्रेंड करना है, माइंड को समझाना है कि आज एक महीना बचा है, मेरे को मेरे बेस्ट एफर्ट लगाने हैं, या रोज मुझे बारह घंटे पढ़ना है, तेरह घंटे पढ़ने हैं। आप माइंड को ट्रेन करो, माइंड आपकी बॉडी को ट्रेन कर देगा। तो डेविड गॉगिन्स से हमने सीखा, neet के एग्जाम के बाद देखना एक बार डेविड गॉगिन्स के बारे में, यूट्यूब पे बहुत सारे इंटरव्यू दे रखे हैं उसके। डेविड गॉगिन्स बुक भी आती है उस पर, ये बहुत शानदार बंदा है। उससे मैंने भी सीखा कि हम जनरली जैसे मैं मैराथन वगैरह दौड़ता हूँ, है ना, तो हम लोग पूरा उस पर फोकस करते हैं, यार मैराथन अच्छी होनी चाहिए, स्पीड अच्छी होनी चाहिए। मैंने आयरन मैन भी कर रखा है, स्विमिंग, साइकिलिंग, रनिंग सब करते हैं, है ना उसमें। तो मैंने देखा हम बॉडी पे ज़्यादा फोकस करते हैं कि यार आज चार घंटे साइकिलिंग करनी है तो बॉडी को फोकस करते हैं। जबकि अब मैं वापस ट्रेनिंग कर रहा हूँ आजकल, तो मैंने अब वापस दिमाग को ट्रेन करना स्टार्ट किया। अब मैं पहले दिमाग को समझाता हूँ कि कल मुझे ये करना है, दिमाग को ट्रेन करता हूँ, पाँच दस मिनट मेडिटेट करता हूँ। तो मैंने देखा कि जैसे मैं सोचता हूँ कल है ना, कल तीन घंटे साइकिलिंग है, मैं थोड़ा ना प्रेशर लगा के स्पीड में चलाऊंगा साइकिल, तो वो मैं रात को दिमाग को ट्रेन करता हूँ, सोचता हूँ वैसा, दूसरे दिन मैं वैसा ही परफॉर्म करता हूँ। अगर मैं दिमाग को ऐसे ट्रेन करूंगा नहीं कल तो आराम से चलाएंगे यार, तो आराम चलाएंगे फिर आराम से चलती है। तो दिमाग को ट्रेन करना है, तो अपने को ट्रेनिंग देनी है कि तू बेस्ट एफर्ट लगा, इसको ट्रेन किया तो हमारी बॉडी वैसी रिस्पॉन्ड करेगी। ठीक है, मिलते हैं फिर। और वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों को और दूसरे neet वालों को जरूर शेयर करना, और टेलीग्राम पे मुझे आप चाहो तो कमेंट भी कर सकते हो। आपकी हेल्प के लिए मैं हमेशा तैयार हूँ, जो भी मेरे से बन सकता है वो मैं करूँगा, और जो नहीं बन सकता उसको भी मैं करूँगा। मिलते हैं फिर, जय हिंद, जय भारत।